जिसको जिसको मेरा वीडियो नहीं पसंद आता है वो अनसब्सक्राइब कर दो, मुझे नहीं चाहिए। नहीं अच्छा लगता फ़ोन तोड़ दो खुद का, लेकिन ख़राब कमेंट मत करना। हेलो एवरीवन, तो मैं सबसे पहले आप लोगों को हैप्पी न्यू ईयर विश कर दे रही हूँ, क्योंकि जब तक ये वीडियो आएगा तब तक तो न्यू ईयर भी आ चुका होगा। तो so happy new year to all. आप लोग का नया साल बहुत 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 अच्छे से गुजरे और आप लोग बहुत अच्छे से रहें। तो आ, मैं एक बात बताना चाहती हूँ कि मैंने पहले भी कुछ कुछ वीडियो में मैंने बोला था कि मैं कोई भी ब्लॉग डालूँ, चाहे वो उसका कोई भी कंटेंट रहे, आ, मैं चाहती हूँ कि आप लोग जो भी मैं वीडियो डालूँ, जो भी कंटेंट डालूँ, आप उसके बारे में आप कमेंट करो कि हाँ ये अच्छा नहीं हुआ है कि ये नहीं। जो ठीक है, लग बाई चांस कुछ कुछ वीडियो वायरल हो जाते हैं, जैसे मेरा क्लीनिंग ब्लॉग मैंने देखा है कि सबको बहुत पसंद आए हैं, बट मैं सारे ब्लॉग में तो मैं धोआ धोई तो नहीं कर सकती हूँ ना, अजीब नहीं लगेगा, क्योंकि मेरा चैनल का नाम ही है ब्लॉग, Deepu's vlog नाम है। ब्लॉग का मतलब क्या है कि आप सुबह से लेके शाम तक क्या करते हो, क्या कहाँ जाते हो, कि किसके साथ मतलब कि घूमते हो, इंजॉय करते हो, अपने फैमिली के साथ इंजॉय करते हो, वो सब शेयर करना जो हमारे डेली लाइफ में जो गुजरती है। एज ए जैसे हम लोग डायरी लिखते हैं, डायरी में कि हाँ आज मैंने क्या क्या किया। कभी किसी इंसान को देखा है कि डायरी में ये लिखते हुए कि आ, मैंने आज सुबह से लेकर रात तक मैंने सिर्फ कपड़े धोए, मैंने सिर्फ घर ही साफ़ सफाई किया? नहीं ना। आ रही हूँ जो मैंने लास्ट वीडियो डाला था आ, जब मैं अपने फैमिली के साथ घूमने गई थी सर्कस, तो उसमें मुझे कमेंट आ रहा है, आप लोगों को अच्छा ख़राब अगर बोलने का औकात नहीं है तो मुझे ज्ञान मत दिया करो, मुझे पसंद नहीं है कि कोई मुझे ज्ञान दे। मेरा अकाउंट है, मेरा चैनल है, मैं जो मर्ज़ी वो करूँगी, मुझे जो अच्छा लगेगा वो मैं करूँगी, चाहे आपको पसंद आए या ना आए। मैंने कभी किसी को रिक्वेस्ट नहीं किया है कि मुझे सब्सक्राइब करो। मैं पहले करती थी लेकिन अब कर रही हूँ नहीं ना। मैं जो वो बोल रहे हैं वीडियो में, भाभी मैंने तो आपको क्लीनिंग वीडियो देखकर सब्सक्राइब किया था। पहली चीज़ मैं किसी की भाभी नहीं हूँ, दीदी बोलोगे तो भी ठीक है मैं सुनूंगी, आ भाभी भाभी मैं किसी की नहीं हूँ। अब कुछ ने आपके ब्लॉग में कुछ ने मतलब कि नहीं के जगह ने एन ई ने, मतलब लिखने का भी इसको तरीका नहीं है, मतलब एकदम गंवार टाइप के इंसान है। मैंने अनसब्सक्राइब कर दिया आ, आपको। मेरे दोस्तों की जगह इस गधे ने दिस्तो लिख दिया। क्या बोले? भाई तुमने कौन सा ब्रांड का माल पी के ये सब लिखा था, हैं? होगा कोई सस्ता नशा बंगला कुछ किया होगा जो सौ पचास में आते होंगे। औकात तो नहीं है ना हज़ार दो हज़ार का पियो। जो तुम चाहते, जो हम चाहते हैं वो आप बनाते नहीं, सो बाय। अनसब्सक्राइब कर दिया है, बहुत अच्छी बात है। मैंने कभी नहीं बोला है, मैंने मैंने किसी को रोका नहीं है, मैंने तुमको भी नहीं रोका है। चलो फूटो इधर से, सीधी सी बात बोल रही, फूट लो। जिसको जिसको मेरा वीडियो नहीं पसंद आता है वो अनसब्सक्राइब कर दो, मुझे नहीं चाहिए। जिसे मैं पसंद नहीं हूँ, जिसे कुछ और ही सोच लेके मुझे देख रहा है, मुझे नहीं चाहिए भैया। हाथ जोड़ रही हूँ, कट लो यहाँ से। भले मेरा बाईस हज़ार है ना, कोई बात नहीं, उससे इवन मेरा पाँच हज़ार भी हो जाएगा, लेकिन प्यार कुछ भी हो कम इंसान से मिले, लेकिन प्यार अच्छे से मिले, सपोर्ट मिले, वही मेरे लिए काफ़ी है। हेटर्स उतनी नहीं चाहिए मुझे। कम से कम कहाँ कहाँ क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है उस प्रॉब्लम को कट करके एडिट करके उसमें म्यूज़िक डाल के बहुत मेहनत लगती है। जो यूट्यूबर है वही समझ सकता है। आप लोग को तो बस देखने से हुआ कि हाँ देखने में क्या है, देखने में तो मतलब कि उसमें तो ये नहीं लगता है। अरे एक बार आप लोग खुद अपना नाइटी पहन के, अपना तो नाइटी नहीं होगा सॉरी, <laughs> अपने मम्मी बहनों का नाइटी पहन के कैमरा लेके झाड़ू पोछा करो, तब देखना गांड फट जाएगी, तब पता चलेगा। खाली मुंह से फरमाइशी बोलने से हो जाता है। ये जो कैमरा है ना, फ़ोन, ये मेरे मतलब कि ये नहीं कि बार बार आएंगे। अगर थोड़ा सा भी उसमें पानी वानी लग गया, पचास बार हाथ पोंछ पोंछ के कैमरा को डे ये स्विच ऑफ करने पड़ता है। फिर उसके बाद उसको लेफ़्ट में रखो, हाँ ठीक है इस साइड में रखा, फिर घर पोछा, फिर उसके बाद राइट साइड में रखा, कैसे कैसे करके एंगल करके रखने पड़ता है। ये सब जो करता है उसी को पता है। खाली फरमाइशी बोल दिया हाँ ऐसे करो ऐसे करो, होता है ना का। अगर जो घर में आधे घंटे में पहुँच लूँगी ना, अगर मैं ब्लॉग बनाऊँगी ना तो दो घंटे लग जाएंगे उसी घर को पहुँचते पहुँचते। मैं अच्छा कमेंट करो आप लोग कि हाँ ठीक है, नहीं अच्छा लगता फ़ोन तोड़ दो खुद का, लेकिन ख़राब कमेंट मत करना। हेलो एवरीवन, मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत welcome है। स्पेशली वो लोग जो लोग मुझे बहुत पसंद करते हैं और मेरा चैनल देखते भी हैं, ब्लॉग देखते इंजॉय करते हैं। तो अभी आप लोग देख रहे हैं कि मैं किचन में काम ही कर रही हूँ। हाँ मेरा किचन में ही ज़्यादातर टाइम बीतता है और जैसे कि कुकिंग वगैरह तो है, मेरी कुकिंग अभी कंप्लीट हो भी हो गई है और डिनर भी, सॉरी डिनर नहीं, लंच कंप्लीट हो गया है। आज मैंने लंच में चावल नहीं बनाए आ, क्योंकि पापा कुछ दिनों से बोल रहे बहुत ठंडी लग रही है तो रोटी बना दो। तो फिर मैं हम हम लोग तीन हैं तो हम लोग को भी उतना खाने पीने का प्रॉब्लम नहीं है। तो हम लोगों ने इसी सोचा कि चलो आज हम लोग रोटी खाते हैं। तो ज़्यादा कुछ नहीं बनाया, अंडा करी बनाया और रोटी, बस वो भी तुरंत हो गया। कभी कभी थोड़ा मतलब कि मेनू ज़्यादा हो जाता है और कभी कभी थोड़ा मतलब कि ऐसा तो नहीं है कि हाँ कभी हमको छुट्टी नहीं मिला खाने में। डेली मेरा दोनों टाइम तो कुकिंग है, वो तो हर घर की कहानी है, सभी कोई करते हैं, मैं भी करती हूँ। अब मैं नहीं करूँगी तो क्या कौन करेगा। तो लेकिन हाँ कभी कभी थोड़ा सा मतलब सिंपल खाने का मन करता है कि हाँ बहुत अभी हेवी हो गया, इतना ज़्यादा झंझट मत करो, बस सिंपल सा कुछ बना दो। वैसे हाँ अगर वो रहते घर में तो कुछ ना कुछ बनता है। और उनका तो मतलब दोपहर का जो खाना है वो तो बाहर ही होता है, क्योंकि उनका दुकान तो बहुत दूर है, उनका आते आते दो घंटे लगेंगे, तो वो वहीं बाहर पे ही मैनेज कर लेते हैं। तो हम लोग दोपहर का खाना हम लोग खा लेते हैं, आ, मैं, पापा और बच्चे सब कोई मिल के। और वो आते हैं तो रात में अपना डिनर हम लोग साथ में मिल के करते हैं। फिर ऐसा चलता है <laughs> लाइफ। क्यों और मॉर्निंग में तो बहुत जल्दी वो निकल भी जाते हैं, क्योंकि फिर उनको मार्केट भी जाना रहता है, मतलब सब कुछ अकेले हैंडल करना पड़ता है। और हाँ कभी स्टाफ नहीं हुआ तो फिर तो प्रॉब्लम और हो जाती है, फिर उनको और प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे कि एक हेल्पर नहीं रहने से जो होता है बिज़नेस में। तो अभी मैं सब कुछ साफ़ सुफ करके मैं रूम में जाऊंगी और मैंने अमेज़ोन से कुछ पार्सल मंगाया है, वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। नेट खर्च करने में तो ये लोग आगे हैं। चलो मैं अपना काम कर लेती हूँ, मेरा कपड़ा। तो अभी थोड़ी देर में मैं वो पार्सल दिखाऊंगी आप लोगों को कि मैंने अमेज़ोन से क्या परचेजिंग किया है। उफ, इतना इंग्लिश क्यों बोलती हूँ जब इंग्लिश बोलना ही नहीं आता है मुझे, सॉरी। तो वो सब छोड़िए, तो अभी तो जैसे कि ये सब कपड़े हैं, जो धुले हुए कपड़े हैं वो मैंने अच्छे से फ़ोल्ड करके रख दिया है और मैं आप लोग को दिखा रही हूँ। और इस अलमारी में सिर्फ़ मेरे बच्चों का ही कपड़े रहते हैं और मेरा तो नाइटी दो तीन है, वो वगैरह भी मैं रखती हूँ और मेरे कपड़े उस अलमारी में और मेरे हस्बैंड के भी कपड़े उस अलमारी में। तो ये देखिए, ये मैंने लिया है। ये दो मैंने एक दो पीस मैंने पहले ही मंगाया था, वो भी हो गया होगा तीन चार साल पहले। उसमें मैं साड़ी रखती थी और मतलब कि बहुत अच्छे से वो एकदम रहता है और जैसे कि इधर उधर तो कपड़ा नहीं होता, ये बैग बहुत अच्छा है, चाहो तो आप लोग भी ले सकते हो। एक जैसे कपड़ा वपड़ा रखने का, क्योंकि देखिए सब काम तो मुझे ही करना पड़ता है और इन लोगों का आदत इतना बुरा है कि एक कपड़े निकालेंगे और अगर कुछ गिर गया या कुछ फोल्ड अगर इधर उधर हो भी गया, ख़राब भी लगता है देखने में तो बार बार इरिटेट लगता है। और जो जो कपड़ा है मतलब जो घूमने वूमने का कपड़ा है, वो सब जो है मैं इसमें अच्छे से रख दूँगी और सेफ़ भी रहेगा, गंदा भी नहीं होगा। तो ये तो बेटर आइडिया है ना। तो मेरा साड़ी भी तो ऐसे ही मैं रखती हूँ, अभी भी मेरा रखा हुआ रहता है और जो मैं डेली यूज़ करती हूँ वो मैं हैंगर में टांग देती हूँ। और जो मतलब कि काम जैसा कि शादी वगैरह ये सब में जो पहन के जाने को रहता है वो साड़ी मेरा अलग है। ऐसे ही सेम टू सेम बैग है और ये बहुत अच्छा भी है, बड़ा भी है और इसमें बहुत कपड़े भी आ जाएँगे। देखिए इतने सारे कपड़े हैं। हाँ तो मैंने सब उसमें डिवाइडेड कर दिया है, जैसे कि टॉप वगैरह है वो मैंने एक बैग में रखा है और पैंट ये सब वगैरह और गर्म कपड़े मैं मैंने दूसरे बैग में रख दिया है। तो ये सब डिवाइडेड है, जो भी उसको चाहिए वो अपना बैग खोल के अपना निकाल लेगी। और देखिए कितना अच्छा साफ़ सुथरा और क्लीनिंग भी लग रहा है। और ये थोड़ा कागज़ फट गया क्योंकि घर पे बच्चे रहने से जो होता है हाँ जितना भी हो बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, वो तो और मानेंगे नहीं, हम लोग तो अकेले नहीं रहते हैं घर पे। अगर जब तक बच्चे छोटे हैं तब तक वो, वो कोई ना कोई ऐसा कुछ ना कुछ शैतानी करेंगे, कुछ ना कुछ बिगाड़ेंगे।
हो गया।
तो अभी जैसे कि शाम हो गई है तो मैंने सोचा कि चलो आज पापा का फेवरेट शाम का नाश्ता बनाते हैं, तो वही मैं अभी बना रही हूँ। ये है बेसन का, आप लोग रोटी भी बोल सकते हो। तो मैंने उसमें क्या दिया है, अनियन चॉप्ड करके दिया है। और अगर प्याज कली रहता तो और भी अच्छा लगता और लुक भी बहुत अच्छा लगता देखने में, तो वो तो था नहीं। और दिया है गुड़ा मिर्चा, हल्दी, नमक, ये मतलब कोई ऐसा झमेला नहीं है। और ये मैंने धनिया पत्ता का चटनी बनाया है नींबू वीबू डाल के।
और ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में, साथ में मिला के। कॉम्बिनेशन तो यही है। और अगर गरम गरम खाओ इस रोटी को, थोड़ा सा तेल दे के सेकने पड़ता है। जैसे आप लोग कैसे मैं बताऊँ, डोसा जैसे ही लुक लगता है खाने में जैसे डोसा बनता है वैसे ही। तो चलो मेरा तो हो गया, अब मैं पहले दूँगी पापा जी को, उसके बाद हम लोग भी इंजॉय करेंगे। Tata, bye bye.